ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं Politalks, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।
हम लोग ये जान, हम लोग ये बता दें कि इन तीनों कृषि कानून के मामले में अगर सरकार ये कहती है या कोई ये अगर गलतफहमी में होगा कि ये जो है सिर्फ किसानों के लिए घातक होंगे, मैं बताऊं ये किसानों के लिए नहीं, ये मजदूरों के लिए भी घातक होंगे। इसलिए हम लोग यहाँ पे आए हैं और जितनी हमारी ताकत है, जितनी हमारा ब्योंत बनता है, हम लोग इस आंदोलन को सपोर्ट करते हैं। जहाँ तक रही सुप्रीम कोर्ट की बात या सरकार की बात, देखिए सरकार का तो यह है कि सरकार पहले इस आंदोलन को जितना बदनाम कर सकती थी उतना उन्होंने बदनाम किया, जितना दमन कर सकती थी उतना दमन करने की पहले कोशिश करी, पर जब किसान अड़ गए, क्योंकि जब ऐसी निरंकुश सरकार के सामने हम लोगों को इस तरह का कदम उठाना ही पड़ेगा, आम जनता को इस तरह का कदम उठाना ही पड़ता है। जहाँ तक कानूनों की बात है, कानून में अगर पहला कानून आप देखोगे तो सरकार ये कह रही है कि ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग किसी की कोई ज़मीन नहीं जाएगी। सरकार के अपने वर्ड है, हमारे जो, के जो कृषि मंत्री हैं नरेंद्र तोमर जी, वो बोल रहे हैं किसी की ज़मीन नहीं जाएगी। हम बता रहे हैं कि इस पूरे, अगर इसको पूरे को पढ़ा जाए तो उसमें पढ़वा आएगा कि बाकायदा अगर रिलायंस हमको बोलता है या अदानी या कोई भी ऐसा जिसको सरकार जो प्राइवेट में दे रही है, अगर वो बोलता है कि भाई खेती वेती ऐसे इस तरह की होगी, तो उसमें आप नवे न, उसमें जो उसका नवा कॉलम है उसमें पढ़ोगे, मैं ज़्यादा लंबी बात नहीं, सिर्फ बहुत शॉर्ट बात करना चाहता हूँ, उसमें ये लिखा है कि वो उसी ज़मीन पर लोन भी ले सकता है। अब बताइए कि अगर वो लोन लेगा और वो जो खेती हमको उसने दी है उस खेती में किस तरह का नुकसान हो गया या वो उस तरह की उर्वरक नहीं बन पाई, तो उसका लोन कौन चुकाएगा? वो तो हाथ खड़ा करके निकल जाएगा, अब वो रह जाएगा फिर किसान। किसान पहले भी इस तरह की ठोकरें खा चुका है और आज भी सरकार ये कर रही है। सरकार दरअसल कानून जो बना रही है, जैसे उन्होंने बनाया कानून कि हम लोग जो वस्तु अधिनियम है, वस्तु अधिनियम में सरकार ने 1955 में कानून बनाया था कि कोई भी जमाखोरी एक हद से ज़्यादा नहीं कर सकता है। आज सरकार उसमें संशोधन कर रही है। संशोधन इस प्रकार का होना चाहिए था कि वो और कड़े होने चाहिए थे, अब उसको छोड़ा जा रहा है। सरकार हमें बदनाम कर रही है। अभी पता चला है कि राजस्थान की एक सांसद हैं, राजस्थान के सांसद हैं दौसा से, वो बोलते ही हैं जब, बल्कि ये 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 वर्ड वो जब बोल रही हैं जब किसान ने, जब किसान संगठन के जो जो कमेटी के लोग सरकार के पास जाते हैं तो कह रहे हैं कि हमारे मामले पे आप लोग जो आप शब्द ना बोलें, कोई भी हमको इस तरह का टैग ना लगाएं। सरकार ने बोला हाँ ठीक है। उधर से नरेंद्र तोमर जी बोलते हैं कि बहुत अच्छी वार्ता चल रही है, ये ऐसा आंदोलन हमने कभी सुनियोजित नहीं देखा है। वहीं उनकी सांसद, राजस्थान से सांसद, मतलब जो दौसा से सांसद है, वो आज ही उन्होंने बयान दिया है कि ये आतंकवादी हैं। बताइए कि उनको अब ये क्या कहा जाए। अब सरकार क्या पता, सरकार को उनसे बोलना चाहिए कि आप इस्तीफा दें, आप आतंकवादी कैसे कह दिया आपने, बल्कि आप जो है दूसरे दौर पे उनके साथ बातचीत भी कर रही हैं। मतलब आप आतंकवादियों के साथ बातचीत क्यों कर रहे हो फिर? आतंकवादी हैं तो क्यों बातचीत कर रहे हैं आप? अगर हम आतंकवादी हैं, ये खालिस्तानी है, तो क्यों बातचीत कर रहे हैं आप लोग? अगर बात कहा जाए तो सरकार दरअसल क्या कर रही है, एक कहावत है ना कि खिसियाई हुई बिल्ली खंबा नोचे वाली कहानी हो रखी है। बात क्या है कि सरकार दूसरे दौर पे क्या करना चाहती है कि लंबी लंबी इस तरह की वार्ताएँ करके या लंबे लंबे रेट देके वो सोच रही होंगी किसान थक जाएँगे। हम ये बता देना चाहते हैं, ये किसान वो कौम है जिन्होंने लड़के पूरे हिंदुस्तान को बनाया है, ये मजदूर वो कौम है जिन्होंने हिंदुस्तान को बनाया है। ये वापिस होने के लिए नहीं आए हैं। जब तक किसान ये सारे काले कानून वापिस नहीं होंगे, जो भी जनता पर तुमने दमन किया है ये वापिस नहीं होंगे, जब तक हम लोग जाने वाले नहीं हैं यहाँ से। और मजदूर इनके साथ है, हम लोग ये बता दें जितनी हमारी ब्योत बनती है उतना हम इनके साथ हैं। इनकलाबी मजदूर के इन किसानों के साथ है।
नहीं, आपने जो मैं यहाँ एक इस तंबू में बैठा हूँ, इस पे एक पीछे बैनर लगा हुआ है, अडानी अंबानी से यारी, किसानों गरीबों से गद्दारी।
हाँ।
तो आपको कहाँ लगता है कि अडानी अंबानी का इन कानूनों से, इन सबसे कहीं कोई संबंध है? कहीं से कुछ निकल कर तो आया नहीं। ये सब आप ही लोग कह रहे हैं कि यानी कि हाँ अडानी अंबानी इनकी जेब भरने के लिए कानून बनाए।
हाँ, नहीं देखिए, इस पे अगर आप बात कहेंगे तो एक कहावत और भी है कि पूंछ के पाँव तो पालने में दिख जाते हैं। अब हम लोग इस कानून को अगर ऐसे नहीं समझ रहे हैं, सरकार सरकार तो पहले से भी कहती रही है तो हम तो आम जनता के लिए कानून बना रहे हैं। उन्होंने कानून बनाया, मैं मतलब थोड़ा लंबी बातचीत हो सकती है, उन्होंने उन्होंने मजदूरों के जो चौवालीस श्रम कानून है उनको बदल दिया और कहा किस बात में श्रम में विजेते, मतलब इससे मजदूर की जय होगी। वहीं उन्होंने एक कानून, पता उसमें क्या है, महिलाओं से भी रात की पाली में कानून काम करने का कानून पास कर दिया है। बताइए, जो महिलाएँ दिन में सुरक्षित नहीं है, दिन में सुरक्षित नहीं है, अब वो रात में काम करेंगी। और उस और सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार ने भी पल्ला झाड़ दिया उनकी सुरक्षित का, और जो हमारी जो वहाँ की जो मैनेजमेंट होगी, जो कंपनी की मैनेजमेंट होगी, उसने भी झाड़ दिया। इसलिए इन कानूनों को किसान बहुत दूर तक देख रहा है। कैसे देख रहा है? यहाँ तो कानून बने भी नहीं है अभी। जब कानून बने भी नहीं थे उस समय वहाँ पे अदानी अंबानी के जो है बड़े बड़े स्टोर बनने लग गए थे, बहुत बड़े बड़े, इतने बड़े बड़े स्टोर हैं कि वहाँ पे जो है रेल लाइन चली गई है। आप बताइए कि रिलायंस अकेला इतना पूंजी रखता है कि तीन साल की पूरी खेती जमा कर सकता है वो, और उसने इतने बड़े बड़े स्टोर बना दिए। क्यों बना दिए? एक बात और मैं बताना चाहता हूँ कि आप ये बोल रहे हैं कि मतलब अदानी अंबानी का कैसे होगा। अभी हमारे रक्षा मंत्री जी ने पिछले पाँच छः दिन पहले की बात है, एक बयान दिया था कि किसान लोग मेरी बात मान ले, मैं भी किसान रहा हूँ, राजनाथ सिंह जी, राजनाथ सिंह जी किसान रहे हैं, उन्होंने एक बयान दिया कि किसान दो साल के लिए इस कानून को मान ले, दो साल बाद अगर इसमें कोई कमियां खामियां नजर आएंगी तो हम इसको बदल देंगे। हमारे एक किसान साथी थे, उन्होंने कहा कि दो साल क्यों जा रहे हो इतनी दूर, मैं आज ही बताता हूँ। हमारे खेत से चली गोभी दो रुपये किलो के हिसाब से चली, एक इतना छोटा सा फूल वो वहां पे मॉल में तीस रुपए का मिला, वो आधा किलो का भी फूल नहीं था, तीस रुपए का बिका। हम कह रहे हैं कि ऐसी चीजें अब आम होने वाली हैं। हाँ, सील किया हुआ, सील किया हुआ था, उसमें पर्ची लगी थी बाकायदा, वो पीस जो है तीस रुपए का बिका, बिका था। अब बताइए कि ऐसी ऐसी चीजें अब आम होने वाली हैं। हम इसलिए कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि किसान लोग मतलब ये कह रहे हैं कि बरगलाएं, उन्होंने पूरा इस कानून को देख लिया और वो अपने व्यवहार से जानते हैं। जो अनपढ़ भी होंगे ना किसान, वो अपने व्यवहार से जानते हैं कि सारे के सारे कानून इसलिए बनाए जा रहे हैं कि अदानी अंबानी के लिए। दूसरी एक बात और, दूसरी हमको ये भी समझना चाहिए कि जो सरकार मजदूरों पर हमला बोला, जिन्होंने समाज के और जो धर्म के लोग हैं उन पे हमला बोला। अभी शिक्षा नीति में बदला, हम लोग कैसे समझ जाएं कि वो किसानों के लिए बहुत बढ़िया वो करने वाली है? नहीं करेगी। ये दरअसल सारे के सारे कॉर्पोरेट घराने की सरकारें हैं। ये दरअसल इन्हीं के हेलीकॉप्टर में बैठ बैठ के घूम घूम के जो इन्होंने प्रचार किया है उसको वो बना रहे हैं। हम लोग ये बात अच्छे से जानते हैं और इस सारे कानूनों का अगर डिटेल तक देखा जाए तो साफ समझ में आता है कि कैसे उनके लिए काम करते हैं ये।
ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं Politalks, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।